प्री में हमें क्या क्लियर करना होता है? कट ऑफ, ठीक है। बट mains में हमें कट ऑफ नहीं क्लियर करना होता। mains में आप कट ऑफ क्लियर करके सेटिस्फाई नहीं हो सकते। आपका हमेशा से एम होना चाहिए कि mains में आपका कट ऑफ से कम से कम 20 नंबर ज़्यादा आए। तो कभी भी मॉक्स वगैरह लगाते हैं ना, तो कट ऑफ आपका क्लियर हो गया, इससे आपको खुश नहीं होना है, या फिर दिमाग में ये लेकर नहीं चलना है कि इतना कट ऑफ जाता है, हमें इतना तक अचीव करना है। इसलिए mains में हमें एक्स्ट्रा मेहनत करनी है, ये आप याद रखिए। Hello my dear students, this is Sabiya here, currently working as an RRB PO. I welcome you all to my YouTube channel and a very good morning to all of you. This is a serious reminder video for all of you. I'll just tell you 5 to 6 things here जो आप अगर नहीं कर रहे हैं तो करना स्टार्ट कर दीजिए, बिकॉज ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है और अगर आप ये सारी चीज़ें कर रहे हैं तो very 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 good thing. Okay, so let's begin friends. The first thing here which I will tell you is computer. Computer आप ये मत सोचिए कि एग्जाम का डेट जब आ जाएगा या पास में आ जाएगा या हमारे पास जब ये रिसोर्सेज अवेलेबल हो जाएंगे तब हम पढ़ेंगे। मैंने आपको बहुत अच्छी से स्ट्रैटेजी वगैरह सब कुछ बता दी है, कहाँ से पढ़ना है, कौन से वीडियोस देखने हैं, कौन सा रिसोर्सेज है, what you need to study. I have told you everything in that video where I shared my RRB PO mains strategy. Second या थर्ड वीडियो चैनल पे चेक करिए, आपको पता चल जाएगा, ठीक है। ये एक, एक बहुत बड़ी गलती है जो बहुत सारे लोग करते हैं कंप्यूटर को लेकर के। एंड आप याद रखिए कि कंप्यूटर का सेक्शनल कट ऑफ आपको निकालना ज़रूरी है, ठीक है। यहाँ पर सेक्शनल टाइम नहीं है, बट कट ऑफ हर सब्जेक्ट्स के हैं, इसलिए कंप्यूटर जिसको आप लाइटली अगर ले रहे होंगे तो मत लीजिए। आपको हर दिन अपना एक टाइम बनाना है और उसमें कंप्यूटर को कंप्लीट करते जाना है, ठीक है। So the first thing which I needed to tell you was about computer. The second thing is कि आप ज़्यादा पढ़ने के चक्कर में, ज़्यादा आपको ये पढ़ना है वो पढ़ना है, प्रैक्टिस करनी है, करंट अफेयर्स पढ़ना है, इसके चक्कर में हिंदू एडिटोरियल, द हिंदू एडिटोरियल और उसके जो आर्टिकल्स पढ़ने के लिए मैं, मैंने बोला हुआ है आपको, रीडिंग हैबिट बेसिकली, आरसी की रीडिंग या को-, कुछ भी जो आप रीड करते हैं ना, उसको छोड़िए मत। वोकैब जो मेंटेन करना, करने मैंने आपको बोला था, वोकैब बिल्डिंग, इन सब की प्रैक्टिस आपको नहीं छोड़नी है। This is just a reminder for you. ये सब चीज़ें आप मत छोड़िए because English is a game changer for you in mains, ठीक है। इंग्लिश, अ, इंग्लिश सेक्शन अगर आपका अच्छा चला गया तो आपके बहुत अच्छे चांसेस हैं कि आप लोगों से आगे निकल सकते हैं, अ, mains सेक्शन में। And I have already told you the strategy which I used for English section in that RRB PO mains strategy video and how I achieved 32.75 out of 40 marks. तो kindly आप ये सारी चीज़ें, क्योंकि mains में English सेक्शन अगर है तो वो टोटली रीडिंग पे बेस्ड है, ठीक है। अगर आप रीड कर रहे हैं, कॉम्प्रिहेंड कर रहे हैं, अच्छे से उसे समझ रहे हैं और समझ के चीज़ों को आंसर कर रहे हैं तो आपके बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे। अगर आपने अंडरस्टैंडिंग जो आपकी, अ, है उसे अच्छे से डेवलप कर लिया है तो रीडिंग किससे आएगी, सॉरी इंग्लिश, अ, में मार्क्स आपके किससे आएंगे, रीडिंग से आएंगे। तो आप अपनी रीडिंग बिल्कुल मत छोड़िएगा, इंग्लिश को नेग्लेक्ट मत करिएगा दूसरे सेक्शंस की वजह से, उसे भी आपको टाइम उतना ही देना है। बिकॉज हम जब प्री क्लियर कर लेते हैं ना तो हमारा mains की तरफ मेन फोकस हो जाता है कि हाँ करंट अफेयर्स पढ़ना है, बाकी तो हमें आता है, ऐसा हम सोचते हैं, बट बाकी हमें आता नहीं है, ठीक है।
ये जो क्वांट और रीजनिंग है ना, उसके बेसिक्स आपको एकदम बिल्ड करने हैं। अगर आपने अरिथमेटिक वगैरह छोड़ दिया होगा, this is the next point, अगर आपने अरिथमेटिक वगैरह छोड़ दिया होगा प्री तक, आपको हर एक चैप्टर के अरिथमेटिक के टॉपिक्स जो हैं हर चीज़ में अपनी बेसिक्स को बिल्ड करना है, बिकॉज इसी पे अब थोड़े से हाई लेवल क्वेश्चंस आएंगे और उतने हाई लेवल नहीं होते हैं, लैंग्वेज में थोड़ा सा बड़ा बड़ा सा हमें नज़र आता है और वो सिर्फ नज़र आता है। अगर आपका बेसिक्स क्लियर है ना, मैं बता रही हूँ, मैंने एक्सपीरियंस किया इस चीज़ को कि समझ लीजिए मेरे स्पीड, टाइम, डिस्टेंस और बोट स्ट्रीम्स, हाँ इस पर बेसिक बिल्कुल क्लियर था और क्वेश्चन इतने बड़े से बड़े नज़र आ रहे थे, इतने बड़े बड़े से क्वेश्चन, इतने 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 लाइंस के, बट अगर आपका बेसिक क्लियर है ना, थोड़ा समझते जाइए, यहाँ पे भी आपकी रीडिंग काम आएगी। इसलिए मैं कहती हूँ रीडिंग नहीं छोड़ना है, यहाँ पर भी आपकी रीडिंग काम आएगी और आप ये पूरे क्वेश्चन को कॉम्प्रिहेंड करके अपना इधर रफ में करते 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 आपका आंसर आ ही जाएगा। और कुछ लोग ऐसे होंगे जो इतना बड़ा क्वेश्चन देख के ही डर जाएंगे, लेकिन जिनका बेसिक्स क्लियर है उनका निकल जाएगा, ठीक है। तो ये जो हमारा है, अगर समझ लीजिए किसी चैप्टर में आपके बेसिक्स कंप्लीट नहीं है तो उसे आप कंप्लीट करिए। मैंने आपको सब कुछ बताया हुआ है वो mains strategy video में, कहाँ से आपको कैसे करना है, ठीक है। उसका सेकेंड पार्ट बचा हुआ है, नेक्स्ट वीडियो वही आने आने वाली है, तो उसको भी आप देख लीजिएगा, ठीक है। So this was the next point. एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो है, बाकी चीज़ों को भी हमें टाइम देना है। एंड करंट अफेयर्स की अगर बात करें तो this this obviously is a very important section. You need to start revising current affairs. Time नहीं बचा है, डेली पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए। डेली वाले वीडियो आप अभी से देखिए। लोग पूछते हैं पहले वाले भी डेली वीडियो देखने हैं क्या? नहीं, डेली वाले वीडियो आप अभी से देखिए और पहले वाले को आप दूसरे सोर्सेज से कंप्लीट करिए, ठीक है। मैं आपको अच्छे से बताऊंगी नेक्स्ट वीडियो में करंट अफेयर्स के क्या सोर्सेज हैं, और मैंने आपको ऑलरेडी इससे पहले वाली वीडियो में बता चुकी हूँ, इससे पहले वाली वीडियो भी आप जाके देख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए मंथली आपको रिवाइज करना है, वीकली रिवाइज करते रहिए। सबसे बेस्ट सोर्स है अफेयर्स क्लाउड, मैंने आपको रिकमेंड किया हुआ है। इंडिपेंडेंस डे सेल चल रही है, कभी भी ऐसी सेल पहले नहीं थी, सेवेंटी परसेंट ऑफ चल रहा है, वहाँ पे आपको सेवेंटी परसेंट ऑफ तो मिल ही जाएगा और S R ten, S R ten ये कोड आप यूज़ करेंगे तो आपको और टेन परसेंट ऑफ मिल जाएगा। स्टूडेंट्स जो हैं लगभग थ्री हंड्रेड में ये कोर्स ले रहे हैं, थ्री हंड्रेड ट्वेंटी में, and they are giving me huge feedback कि उनको इतने कम में ये कोर्स जो है वो मिल गया and they are very happy with the course. उनको जो भी वहाँ पर अवेल अवेलेबल हो रहा है उससे they are very happy. तो काइंडली अगर आपने नहीं लिया है अभी तक तो जाकर ले लीजिएगा। नेक्स्ट थिंग, आपको मॉक्स जो है ना at least two mocks seriously आपको देने हैं। अगर आप नहीं दे रहे हैं ना then it is not good. आपको एटलीस्ट टू, मैं यहाँ पर रिकमेंड नहीं करूँगी कि आप बहुत ज़्यादा mains के मॉक्स दीजिए, इवन मैं भी नहीं दे, देती थी, ठीक है। mains के मॉक्स हमको बहुत ज़्यादा नहीं देने होते हैं क्योंकि ऑलरेडी उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगता है और एनालाइज वगैरह करने में बहुत टाइम लगता है। इसलिए आप दो मॉक्स ज़रूर दीजिए। समझ लीजिए इन एनी केस दो भी नहीं हो पा रहा है तो एक ज़रूर दीजिएगा, लेकिन दो आप ट्राई करिए, ठीक है।
और उसे सीरियसली देना है। ऐसा नहीं कि आपने क्वांट कर लिया, रीजनिंग कर लिया, फिर बहुत बोरिंग लगने लगा, बहुत टाइम हो चुका है तो आप छोड़ दिए, ठीक है। ऐसा नहीं करना है, आपको इंग्लिश भी देना है। करंट अफेयर्स आपने सोचा अरे मैंने तो इस मंथ का कंप्लीट ही नहीं किया इसलिए नहीं देंगे, ऐसा नहीं करना है, ठीक है। सब दीजिए, धीरे धीरे आपके मार्क्स इंप्रूव ही होंगे ना, जैसे जैसे आपका करंट अफेयर्स कंप्लीट होता जाएगा तो मार्क्स में भी मार्क्स इंक्रीज होंगे। ऐसा नहीं करना है कि कोई भी सेक्शन छोड़ देना है, एटलीस्ट आपको दिखेगा ना कि इन टोटल आपके मार्क्स कितने आ रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको सीरियसली करनी है, ठीक है। और ज़्यादा मार्क्स नहीं देने हैं, लेकिन जो भी आप दे रहे हैं उसे अच्छे से देना है एंड प्रॉपरली जिस समय पे एग्जाम रहता है, समझ लीजिए सुबह के टाइम पे या जो भी, ऐसा नहीं कि रात में आप दे रहे हैं, थोड़ा सा टाइम बीच बीच का रखिएगा और एक बार देखिएगा कि आप उतने समय तक बैठ पा रहे हैं कि नहीं। एक बैठने की हैबिट भी मेंस में बहुत इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि पेपर जो है वो इतना ज़्यादा समय का होता है, ठीक है। मेंस का मॉक्स वगैरह अगर आपने अभी नहीं लिया है और आपको अफोर्डेबल में चाहिए, ठीक है, तो बेस्ट ऑप्शन है यहाँ पे Guidely, क्योंकि यहाँ पे अभी अभी मतलब दो तीन दिन से फिफ्टी परसेंट ऑफ चल रहा है। I always try to bring to you the best opportunity and this is one of those, ठीक है, कि यहाँ पे आपको फिफ्टी परसेंट ऑफ मिल जाएगा सारी चीज़ों में जो भी आप लेना चाहें यहाँ से। एंड uh, उस पर भी if you apply the code G S twelve then you will get extra twelve percent off. तो ये आपका बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है। आपको कोई भी बंडल पी डी एफ या grand bundle P D F course या मॉक्स वगैरह जो भी अवेल करना है आप इस समय पे अवेल कर सकते हैं। ये ऑफर शायद आज ही तक के लिए है, ठीक है। तो आपको जो भी अवेल करना है आप इस समय पे अवेल कर लीजिए। यहाँ पे आपको Guidely की साइट पे जाना है और राइट साइड में टिक करना है मॉक टेस्ट, तो आपको इस तरीके से कुछ दिखेगा। वहाँ पे आरआरबी पीओ का मॉक टेस्ट करिए। उसके बाद आप देखेंगे कि फर्स्ट वाला फ्री है, बाकी सारे जो हैं वो लॉक्ड रहेंगे, है ना। तो लॉक्ड है that means आपको परचेज करना होगा। इस तरीके से आपको नीचे स्क्रॉल करते हुए जाना है एंड आपको नीचे में एक जगह दिखेगा उसका प्राइस, ठीक है। यहाँ पे आपको बाई नाउ करना है, ये ऑलरेडी फिफ्टी परसेंट ऑफ में है, ठीक है। और बाई नाउ करेंगे, हैव अ कूपन कोड दिखाएगा, वहाँ पे जी एस ट्वेल्व आप डाल दीजिए, आपका एक्स्ट्रा ट्वेल्व परसेंट भी ऑफ हो जाएगा। इस कोड को अप्लाई करने के बाद देख लीजिए टू हंड्रेड में mains का अगर आपको मॉक मिल जा रहा है तो बहुत ही अफोर्डेबल है, बहुत ज़्यादा। And if you are one of those जिसको एक जगह पे सारा कंटेंट चाहिए and the person just needs to practice, सब सारे सब्जेक्ट्स एक जगह पे सब कुछ अवेलेबल है और एग्जैक्ट एग्जाम लेवल आपको प्रैक्टिस यहाँ पर करवाई जाती है, तो आप इसके लिए पीडीएफ कोर्सेज ले सकते हैं। जो ग्रैंड बंडल पीडीएफ कोर्स है जिसमें प्री मेन सब कुछ का कोर्स इंक्लूडेड है, वो भी जो आपको टू थाउज़ेंड रुपीज़ में मिलता है, अभी फाइव हंड्रेड रुपीज़ में मिल जाएगा। तो ये आपके लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी है। देखिए यहाँ पर हम देख रहे हैं SBI क्लर्क और RRB PO mains का जो बंडल पीडीएफ है, तो इस तरीके से आपको डे वन डे टू करके पूरी की पूरी प्रैक्टिस करवाई जाती है। एंड आपको इंग्लिश और हिंदी दोनों में ये जो है अवेलेबल रहेगा, दोनों का पीडीएफ आप डेली डाउनलोड करके और प्रैक्टिस कर सकते हैं। यहाँ पर भी आपको GS12 ये कोड लगाने से एक्स्ट्रा ऑफ मिल जाएगा।
है। एंड लास्टली बहुत इंपॉर्टेंट बात कि यूट्यूब पे फालतू के वीडियोस मत देखो, ठीक है?
जब आप एक्स्ट्रा ऑफ लगाते हैं तो आपको जो प्राइस है उससे भी अफोर्डेबल 300 400 में mains का कोर्स मिल जाएगा।
एक दिन में एक ही टॉपिक के बारे में सौ सौ वीडियोस बना रहे हैं कुछ लोग एंड कुछ भी होगा तो ये होगा ये होगा कि नहीं होगा, इस टाइप की जो वीडियोस आप लोग देखते हैं ना, इसके नोटिफिकेशन आएँगे कि नहीं आएँगे, क्या होगा क्या नहीं होगा, जब आएगा तब पता चल जाएगा, ठीक है? जब आएगा तो हमको ऑफिशियली पता चल जाएगा, इसलिए इस टाइप के वीडियोस मत देखा करिए। एंड जब भी आप वीडियोस देख रहे हैं अभी और कुछ भी इन्फॉर्मेटिव भी है तो प्लेबैक स्पीड बढ़ाकर देखिए, टाइम आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड हमेशा ये याद रखिए कि टाइम हमें कैसे यूटिलाइज़ करना है, कैसे हमें टारगेट बना के स्टडी करनी है, हमें आज इतने सब्जेक्ट इतने आवर्स बेस्ड पढ़ने हैं, इतना ये सब्जेक्ट हमें इतने आवर्स पढ़ने हैं, इस तरीके से अपने टारगेट्स को अकम्प्लिश करिए। And video I just upload one और two video, one video in one और टू डेज, सो इफ फिर भी लगता है कि ये यूजलेस है तो मत देखिए, बिल्कुल मत देखिए, ठीक है। एंड लास्टली हमेशा ये याद रखिए कि सेक्शनल टाइमिंग नहीं है तो कैसे करना है अभी से ही प्रिपेयर हो जाओ, ये चीज़ डिसाइड करना बहुत इंपॉर्टेंट है। लास्ट में भी मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रही हूँ कि सेक्शनल टाइमिंग नहीं है तो अभी से डिसाइड करके रखिए कि मुझे 10 मिनट करंट अफेयर्स को वहाँ देने हैं, 10 मिनट मुझे कंप्यूटर को देने हैं, ये सब आपको खुद से अपने ऊपर एक कंट्रोल लगाना पड़ेगा ताकि आप दूसरे सब्जेक्ट्स को टाइम दे सकें। रीजनिंग के लिए मुझे इतना टाइम देना है, क्वांट के लिए मुझे इतना टाइम देना है, इंग्लिश के लिए मुझे इतना टाइम देना है। ये पूरे टाइम, टोटल टाइम में से अपना टाइम पहले से प्रिपेयर हो जाइए, डिसाइड करके इन एडवांस रख लीजिए कि इतना करना है। और मॉक्स वगैरह लगाते हैं तो उसमें इस चीज़ को अप्लाई करने की कोशिश किया करिए। जहाँ पे भी आपको लगे कि मैं कुछ गलती कर रहा हूँ इस स्ट्रेटजी को बनाने में, तो फिर उसे सुधारिए, क्योंकि लास्ट मोमेंट पे आपको नहीं सुधारना है। लास्ट तक आपको बिल्कुल इन माइंड आपको प्रिपेयर रहना है कि मुझे कैसा कैसा करना है। वहाँ पे सेक्शनल टाइमिंग नहीं रहेगी, आपको खुद पे अपने ऊपर एक कंट्रोल बनाना होगा, ठीक है। मैं मतलब मैंने इस चीज़ में एक गलती की थी जो मैं आपको स्कोर कार्ड दिखाऊंगी तब आपको समझ में आएगा। क्वांट के लिए मेरा टाइम ही नहीं बचा था, बाकी सब में तो अच्छे मार्क्स आ गए, लेकिन क्वांट में मेरे कम मार्क्स आए। क्यों? क्योंकि लास्ट के सिर्फ 5 से 10 मिनट मैंने बचा दिए थे क्वांट के लिए, जस्ट इसी गलती के कारण। लेकिन फिर भी मुझे पता था कि मुझे कैसे भी करना है, मेरा सारा सेक्शन अच्छा गया है, इसके वजह से बिगड़ना नहीं चाहिए, तो मैंने कैसे भी मैनेज करके और मार्क्स जो है वो खींच लिए थे कि कट ऑफ कम से कम निकल जाए, ठीक है। तो ये गलती आपको नहीं करनी है, गलतियों से ही हम सीख लेते हैं। तो ये सारी चीज़ें मैं आपको बता रही हूँ। This is a serious reminder a video for you. जो भी चीज़ें मैंने आपको बताई हैं, if you are doing all those things then this is very good, इससे अच्छा कुछ नहीं हो सकता है। नहीं कर रहे हैं तो बिल्कुल करना स्टार्ट कर दीजिए। So that was all my dear students. This is Sabiya signing off. See you all in our next session. Till then, stay happy, stay blessed, keep learning and thank you for watching.